नमस्कार भारतिय खाना चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आलू की चाट बनाएंगे आलू की चाट के लिए हमें दो उगले हुए कटे हुए आलू, नमक, लाल मिर्ची, चाट मसाला, भुना हुआ जीरा, थोड़े अनार के भी और हरा धनिया कटा हुआ, फेटा हुआ धाई, हरे धनिये की चटनी और कटी हुई प्यास और इंब्री की चटनी, हम को इन चीजों की जोराते हैं, आईए अब हम बनाते हैं, अब हम बनाते हैं इसको और हम तेल डालेंगे, अब हम इनको चलेंगे, अब ये तल लिया है, अब इसको हम निकाल लेंगे, अब ये थोड़ा ठंडा करना है, हम एकदम गरम नहीं डालना है, अब हम इसको हम तयार करेंगे, हमने आलू डाले, अब हम फेटा हुआ धही डालेंगे, और चाट मसाला डालेंगे इसके बार, अब हम प्याज डालेंगे, और हरे धनिये की चटनी डालेंगे, इंबली की चटनी डालेंगे, इंबली की मीठी चटनी डालेंगे, फिर हम को थोड़ा धाई डालना है, अब इसके उसको हम थोड़ा नमक डालेंगे, लाल मिर्ची डालेंगे, आप अपने टेस्ट के अहुसार मिर्ची डाल सकते हैं, नमकर मिर्ची को और जीरा डालेंगे इसके उपर, अपने जीरा नमकर मिर्ची डालेंगे, और भरा धनिया डालेंगे, कटा हुआ, और अनार दानी डालेंगे, यह हमारी आलू की चाट तयार हो गई है, और रेसीपी के लिए हमें सस्क्राइब करें, और आपका एक्सपीरेंस हमारे साथ सेयर करें, धन्यवाद,